असलाम लेकूम, I am Faisar Jalil, Lecturer Special Education from University of Education. Welcome to all of you. हमने English Braille की series start की थी, lecture 1 में हमने English Alphabards के dots पड़े, उनको use करने का rules पड़े, ठीक है, आज हम English Braille के whole words पड़ेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले हम यह देखेंगे के whole words को simple upper word science भी कहा जाता है, पहले हम यह देखेंगे, किसम्पल अपर word science क्यों कहा जाता है, simple इन्हें इसलिए कहा जाता है, क्योंकि यह ब्रेल का one single cell cover करते हैं, ठीक है, अपर इन्हें इसलिए कहा जाता है, क्योंकि इन में या तो dot 1 या dot 4 इस्तमाल हो रहे होते हैं, यह दोनों में से किसी एक को अच्छा उसके अलावे इन्हें वर्ड साइंस क्यों कहा जाता है इन्हें वर्ड साइंस इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक पूरे वर्ड को एक complete वर्ड को रिप्रसेंट कर रहे होते हैं तो सबसे पहले अब यह clear हो गया आपको अब इसके बाद की dots देख लेते हैं क्या है और पिर इसको use करने का rule देखेंगे तो A से कोई whole word नहीं है B से but one two C से can one four D से do one four five E से every one five F से from one two four G से go one two four five H से have one two five J से just two four five K से knowledge one three L से like one two three M से more one three four N से not one three four five P से people one two three four Q से quite Q U I T E quite ठीक है इसके dots है one two three four five R से rather one two three five S से saw two three four T से that two three four five U से अस one three six V से very one two three six W से will two four five two four five six X X it one three four six Y से यू one three four five six Z as one three five six इनको use करने का rule इस तहां से है कि आपने इन whole words को as a whole word इस्तमाल करना है तू साइड़ स्पेस के साथ इनको लिखने से पहले भी एक सल खाली छोड़ना है और इनको लिखने के बाद भी एक सल खाली छोड़ना है लेकिन अगर ये ब्रेल लाइन के स्टार्ट में आ जाते हैं तो फिर आप लाइन के पहले सल से लिखना स्टार्ट करते हैं तो उसस तो इससे पहले तो कोई सल नहीं छोड़ना आपने पहले सल में यह होलवड लिखना और पाद चोड़ कि अग्ला लवस लिखना इसी तरह से अगर यह ब्रिल लाइन के आखर में आ जाते हैं तो फिर आपने इनको लिखते ही मतलब इसमें से कोई भी होलवड आ जाता है लाइन में आ रहें किसी भी वर्ट के साथ आ रहें तो आपने स्पेस के साथ इस्तमाल करना है और दूसरी बात यह कहीं कि आप इन होल वर्ट को इजा वर्ट साइन की हमाल कर सकते हैं हैं मतलब इस अ standing alone या whole word के तोर पर इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन इसको आप as a part word इस्तमाल नहीं कर सकते हैं मतलब आप किसी लफस के हिस्से के तोर पर इसको शुरू तर्मियान या आफिर में इस्तमाल नहीं कर सकते हैं एक्जेंपल में आपको इस तरह से दूँगी फॉर एक्जेंपल अगर आपने word line में लिख रहे हैं he likes ठीक है तो आपने क्या करना है कि he के dots लगाने he के dots लगाने के पाद एक सल खाली छोड़ना है उसके बाद likes यहां पर यह like ठीक है like नहीं आरा likes आरा तो आपने क्या करना है कि like को fully spell out करना है यहां पर आप like का whole word use नहीं करेंगे ठीक है लेकिन अगर like line इस तरह से हो के I like reading अब यहां पर आपने i के dots लिखने है एक सल छोड़ना है और फिर l लिखना है one two three और क्योंकि यहां पर like आ रहा है अब उसके साथ s यह किसी तरह कि किसी भी alphabet का इजाफा नहीं वा वा तो यहां पर आप L का whole word like इस्तमाल करेंगे और सिर्फ L के dots लिखेंगे one two three और पर उसके बाद cell छोड़ेंगे और reading लिखेंग और full stop लगा देंगे ठीक है लेकिन जैसे पिछली जैंपल में likes था s का इजाफा हो गया तो आपने यहां पर like का whole word इस्तमाल नहीं करना तो इस तरह से हम इसको इस्तमाल करेंगे शुक्रिया अलाफ़र्स